नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो यूपीपीसीएस वालों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा आप सभी को पता है कि यूपीपीसीएस का मेन 27 तारीख से स्टार्ट है, जो कि 27 सितंबर से लेके 1 अक्टूबर तक चलेगा। इस बीच जीएस और ऑप्शनल पेपर के बीच सिर्फ एक दिन का गैप मिला है और जो गैप है उसी दिन आपका बीपीएससी का एग्ज़ाम भी है। तो बहुत लोग का डिमांड था कि यूपीपीसीएस का मेंस कुछ दिन के लिए डिले हो जाना चाहिए। बीपीएससी का एग्ज़ाम पढ़ रहा है वो जो भी है वो तो आप छोड़ दीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये आती है कि यूपीपीसीएस 2021 का रिजल्ट अभी तक आया नहीं है और हाई कोर्ट ने अभी अपना जजमेंट रिजर्व किया हुआ है। मैंने अपने पिछले वीडियो में भी ये बात बोली थी कि यूपीपीसीएस का मेंस कुछ दिन के लिए डिले होना चाहिए। देखिए, अभी तक आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है, तो हो सकता है कि जो अथॉरिटी है आपकी बात सुने, बट जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ आपके पास एक अच्छा खासा नंबर होना चाहिए। चाहे आप ट्वीट करिए, चाहे आप मेल करिए, चाहे आप आयोग में जाके लोगों से मिलिए, जो चेयरमैन सर उनसे मिलिए, बट आपके पास नंबर होना बहुत ज़रूरी है। अभी तक यूपीपीसीएस 2021 का रिजल्ट आया नहीं है, जिसकी वजह से ये होगा कि बहुत लोग ऐसे हैं जो 2021 में सेलेक्ट होंगे, जिनको एसडीएम और डीएसपी मिलेगा, वो 2022 के मेंस में भी अपीयर होंगे। बाद में जब 2021 का रिजल्ट निकलेगा तो वो 2022 का सीट छोड़ के चले जाएंगे। और चूंकि यूपीपीसीएस वेटिंग लिस्ट नहीं निकालता है, तो यूपीपीसीएस 2022 में बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे, तकरीबन समझ सकते हो आपकी 50-60 कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनका सीट जो है ख़राब हो जाएगा, वैकेंट हो जाएगी। तो इसीलिए ज़रूरी है कि एटलीस्ट जब तक 2021 का रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक 2022 का मेंस ना हो। ये उनके लिए भी अच्छा रहेगा जो 2021 दे रहे हैं, ये उनके लिए भी अच्छा है जो 2022 दे रहे हैं। और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो बीपीएससी का एग्ज़ाम भी दे रहे हैं, इवन नेट का एग्ज़ाम भी क्लैश कर रहा है। तो बीपीएससी के एग्ज़ाम में आप सभी जानते हो कि 800 प्लस सीटें हैं और वहीं यूपीपीसीएस के एग्ज़ाम में 200 प्लस सीटें हैं। और आज के टाइम पे आपके पास एक दूसरा ऑप्शन होना बहुत ज़रूरी है। तो जो लोग मेंस का एग्ज़ाम दे रहे हैं यूपीपीसीएस का, वो किसी भी हालत में बीपीएससी का एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। ये उनके लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, बहुत बड़ा सेटबैक है। इसीलिए मैं ये चाहता हूँ कि आप सभी लोग अपनी डिमांड जो है वो ट्विटर पे ट्वीट करें। ये आप हैशटैग यूज़ करिए, hashtag postpone underscore UPPSC underscore mains दो हज़ार बाईस। ये याद रखिएगा यूपीपीएससी है, बहुत लोग यूपीपीसीएस लिख देते हैं। आप अलग अलग हैशटैग यूज़ करोगे तो पर्टिकुलर चीज़ ट्रेंड नहीं करेगा। तो आप ये हैशटैग यूज़ करिए। हैशटैग यूज़ करने के बाद आप ये तीन ट्विटर आईडी को टैग करिएगा, at the rate M Yogi office, at the rate U P C M office, at the rate M Yogi Adityanath. इन तीनों ट्विटर आईडी को आप टैग करिएगा, अपनी बात लिखिएगा। बहुत लोग मेल करना चाहते हैं तो आप मेल भी कर सकते हैं। इस आईडी पे मेल करिएगा online dot U P P S C at the rate N I C dot in और दूसरा आपका है कि chairman office U P P S C at the rate Gmail dot com. अपनी सारी बातें लिख के आप इस मेल आईडी पे मेल करिए। देखिए क्या क्या पॉइंट्स आप लिख सकते हो। यहाँ मैंने कुछ पॉइंट लिखा है। पहला तो आप ये इंक्लूड करिए कि यूपीपीएससी 2021 का रिजल्ट अभी तक आया नहीं है, जिसकी वजह से काफ़ी कैंडिडेट ओवरलैप होंगे, वो 2022 का भी एग्जाम देंगे, 2021 में सेलेक्ट होंगे और फाइनली जब 2021 में सेलेक्ट होंगे तो 2022 की सीट छोड़ देंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये और काफ़ी जेन्यून पॉइंट है, क्योंकि अभी तक 2021 का रिजल्ट जो है वो सबजुडिस है, तो ये पॉइंट आप ज़रूर उठाइए। दूसरा, आप ओवरलैप की बात करिए कि बीपीएससी का एग्जाम हो गया, नेट जेआरएफ का एग्जाम हो गया और भी कुछ एग्जाम है जो कि ओवरलैप कर रहे हैं, इसलिए कुछ दिन UPPSC 2022 का MAINS पोस्टपोन होना चाहिए। और तीसरी बात, आप मेंटल टॉर्चर की बात कर सकते हैं, जो मेंटल हरासमेंट हो रहा है। देखिए, जो लोग MAINS दे रहे होंगे आप उनकी व्यथा नहीं समझ सकते हो, बहुत प्रॉब्लम होती है अपने आप को इस वक्त कलेक्ट करके पढ़ाई करने के लिए, क्योंकि 10 बातें दिमाग में चलती रहती हैं। ये बात तो सही है कि अभी तक ऑफिशियल कुछ चीज़ अनाउंस नहीं हुआ है, प्लस आयोग की तरफ से कोई हिंट अभी तक दिया नहीं गया है कि वो लोग पोस्टपोन करेंगे। अभी तक MAINS का एडमिट कार्ड नहीं आया है और एडमिट कार्ड जनरली एक हफ्ते पहले आता है, तो आपके पास कुछ समय है अपनी बातों को रखने का। कुछ लोग अगर से प्रयागराज में है तो मैं ये कहता हूँ कि आप जाके चेयरमैन से मिलिए। देखिए, फिजिकली मिलने का बहुत फ़ायदा होता है। आप बीपीएससी में ही देख सकते हो, कुछ लोग जाके सीएम से मिले थे और अगले दिन ही उनका ऑर्डर आ गया था। पहले दो शिफ्ट का एग्जाम एक शिफ्ट में कराए और उसके बाद जो एग्ज़ाम 21 को हो रहा था उसको 30 को कर दिया गया। तो आप लोग भी अपनी बात रखिए और स्टूडेंट बहुत बटे हुए हैं। देखिए, ये वीडियो मैं बना रहा हूँ और हो सकता है मुझे बहुत लोग बैकलैश दें कि सर आप पोस्टपोन करा रहे हो। देखिए, मैं पोस्टपोन नहीं करा रहा हूँ, जो जेन्यून बात है उसी बात को मैं यहाँ रख रहा हूँ। इसीलिए आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मेल करिए। मैं भी एक ट्वीट करूँगा और उस ट्वीट को आप जितना हो सके रीट्वीट करिए। बहुत लोग को लगेगा कि फ़ायदा नहीं होता, बट मुझे लगता है कि फ़ायदा होता है। 2021 के MAINS का भी आप सीन देख सकते हो, बहुत लोग लेटर लिखे थे, बहुत लोग जाके मिले थे और वो MAINS बाद में पोस्टपोन हो गया था। तो अगर अथॉरिटी को पता चलेगा आपका जेन्यून कंसर्न क्या है, क्या प्रॉब्लम है, तो वो ज़रूर इस पर सोचेंगे। और सबसे बड़ा पॉइंट मुझे लगता है कि 2021 का रिजल्ट अभी तक आया नहीं है, तो ये एक परफेक्ट ग्राउंड बनता है कि 2022 का MAINS तब तक के लिए पोस्टपोन किया जाए जब तक 2021 का रिजल्ट नहीं आ जाता। काफ़ी सीटें इसमें ख़राब हो जाएंगी। तो आप सभी लोग ट्वीट करिए, सभी लोग मेल करिए, थोड़ा समय निकाल के 5 मिनट 10 मिनट लगेगा आपको, बट ये चीज़ करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप सभी के हित में है। देखिए, जितने लोग भी एग्जाम दे रहे हैं, एक स्टूडेंट कम्युनिटी को एक होना पड़ेगा, कोई भी अपना कॉज को अथॉरिटी तक पहुंचाना है तब, नहीं तो हर जगह दो पाले में लोग बटे रहते हैं, कुछ लोग प्रो में रहते हैं, कुछ लोग अगेंस्ट में रहते हैं। बट मुझे ये लगता है कि बहुत ही राइट कंसर्न है ये, और जो ये बात नहीं समझ रहे हैं उनको ये बात समझना चाहिए कि अगर 2021 का रिजल्ट नहीं निकलेगा और 2022 का MAINS हो जाएगा तो काफ़ी लोग 2022 में सिलेक्ट होंगे। और कंपटीशन आपको पता ही है कितना कटथ्रोट है, खासकर सीटें भी यूपीपीसीएस से बहुत कम रहती हैं, 200-250 सीटें हैं, उनमें भी आप 50-60 सीटें निकाल दो, वैकेंट हो जाएंगी, तो ये सिर्फ आपके लिए नुकसान है और किसी के लिए नहीं है। तो आप सभी लोग ट्वीट करिए और सभी लोग मेल करिए, इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए ताकि बाकी लोगों के पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। धन्यवाद।